Hello friends, welcome back to my channel Online Guru Kul If you haven't subscribed to my channel, please subscribe it and also hit the bell icon क्योंकि जब भी मैं वीडियो डालूं तो सबसे पहले आपको पता चले हमारे चैनल पर vocabulary session series चल रही है इस series के अंदर vocab को कितने लंबे समय तक हम याद कर सकते हैं कुछ time होता है उसके बाद हम vocab भूनने लग जाते हैं तो हम interesting tricks के साथ vocab याद कर रहे हैं मैं already 4 video upload कर चुक्यूं अगर आपने नहीं देखी हैं तो please देखिए उसे जाकर क्योंकि वह बहुत ही helpful है आपके किसी भी government exam के लिए So let's start the video without any delay मैं link description में दे दूँगी उन videos का So आज का जो first interesting word है वो है extra paid Extra paid का meaning होता है जड से खतम करना किसी चीज को बिल्कुल खतम कर देना abolish कर देना Extra paid कहलाता है अब extra paid का जो interesting trick है link है वो क्या है अब आप extra paid को जो pronounce करोगे तो extra की sound आ रही है और paid की sound आ रही है तो बस यही इसकी trick है extra paid Extra paid को मुझे extra paid करना है destroy करना है कोई भी व्यक्ति जिसका extra paid हो जाता है सब यही सोचते कि हमारा paid बिल्कुल flat हो जाए इसलिए सब अपने extra paid को extra paid करते हैं destroy करते हैं खतम करते हैं तो यहां से आपने क्या समझा जो extra paid है उसका मीनिग होता है destroy करना जड़ से खतम करना अब जो इसका एक sinonoben wärcribed है हो है destroy अब destroy जो होता है मीनिंग होता है खतम कर देना और इसका entonium है extra paid का एक्स्र पेड का einzelोइ कंजर्ब extra paid मतलब करना जड़ से और che अर ridge मतलब बचाना तो एंटोनियम कंजर्ब हो जाएगा एकस्टरप का subset को sentence में कैसे करेंगे we have to extirpate unwanted plant from the field, हमें जितने भी unwanted plant है field के अंदर उन्हें extirpate करना पड़ेगा उन्हें खतम करना पड़ेगा उन्हें जड़ से खतम करना पड़े गा सा ईगता हो जाएक खतम करना जडसे सीनोगी होजाएगा इसका डेस्ट्रऊथी No next word is look пропut Gates का मेलीनिंग ओता है अबब प्रेनुख्रेटिफ को जो करोगे तो दॉन्हें ग्रेट जास है साउंड आएगा तो बस यही इसकी इंट्रंश्टिंग ट्रेक है LOOK rate, it is lucrative, rate की तरफ देखिए, यह बहुत lucrative लग रहा है, बहुत फायदेमंद लग रहा है, बहुत profitable लग रहा है तो यहाँ से lucrative का मतलब निकल कर आ रहा है, lucrate, it is lucrative, बहुत फायदेमंद है, बहुत profitable है So lucrative meaning is फायदे मंदth link हो जाएगा ट्रिक हो जाएगी इसके look rate अब lucrative का synonym और antonium देख लेते हैं synonym हो जाएगा profitable फायदे मंद और जो antonium हो जाएगा unprofitable जो फायदे मंद नहीं है sentence देखते हैं इसका this deal looks lucrative यह जो deal है यह lucrative लग रही है बहुत फायदे मंद लग रही है बहुत प्रोफीटेवल लग रही है इस लुक्राइटिव का जो मीनिग हो जाएगा वो जाएगा फायदे मंद नाओ next word is Candide Outspoken Spost जो Candide का मीनिग होता है इसका लिंक हो जाएगा Candid Candy सेम सेम प्रणाउंस कर रहा है साउंड सेम आ रहा है Candid Candy दोनों को हम लिंक अप कर सकते हैं तो जो इसकी ट्रीक हो जाएगी सबस्ट हो गया तो कैंडी को खाने के बाद मैं Candid हो गया तो Candid का मीनिंग हो गया आउट्सपोकन सबस्ट क्लियर तरीके से कुछ बोलना इसका सिनोनियम देख लेते हैं Candid का सिनोनियम हो जाएगा प्राइनक और एंटोनियम हो जाएगा सि क्रेटिव अब इसको सेंट इसका संटेंस लेकदें दाप्राइम मिनिस्टर उफ डिफरेंट कंट्रीज है अभी करेंट पैंडिमिक है उसके ऊपर तो यहां से पता चलता है कि candidate का जो meaning है वो हो जाएगा clear first outspoken frank now next word is incessant incessant का meaning होता है continue without pause लगातार कोई ची काम करना बिना रुके that is incessant अब incessant को हम इस link से याद करेंगे इस trick से याद करेंगे in session को हम session की देख लेंगे क्योंकि same same pronounce कर रहा है in session in session में मैं continue incessant classes लेता रहा मतलब यह जो session चल रहा है मैंने इसमें continue लगातार incessant classes लिए मैं रुका नहीं हूँ मैंने लगातार बिना रुके classes लिए तो incessant का meaning हो जाएगा continue without pause लगातार किसी कारे को करना बिना रुके अब incessant का जो synonym देख लेते हैं वो हो जाएगा continuous और antonium हो जाएगा irregular राम इस playing cricket incessantly in the park राम लगातार बिना रुके क्रिकेट खेलता रहा पार्क में तो incessant का meaning क्या हो जाएगा continue without pause without stoppage लगातार किसी कारे को करना बिना रुके that is incessant now next word is intricate intricate का meaning होता है जटिल कठिन अब इसको हम ऐसे याद करेंगे intricate entry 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 दोनों same same pronounce हो रहा same same sound कर रहा है तो entry entry को हम याद कर लेंगे then cat entry cat के through करना बहुत ही complicated है बहुत ही intricate है entry cat के through करना बहुत ही complicated यह complicated spelling यहाँ पर थोड़ा correction है चाहिए तो complicated spelling आप avoid कीजिएगा तो complicated है मतलब entry cat के बहुत ही करनी है किसी कोर्स में तो वह बहुत ही intricate complicated है तो intricate का जो मीनिंग है वह हो जाएगा जटिल कठिन है complicated अब synonym देख लेंगे intricate का complicated हो जाएगा जटिल और जो अब इसको sentence देखते हैं इस question is complicated यह जो question है बहुत ही जटिल है बहुत ही कटिन है बहुत ही complicated है तो यहाँ से पता चला हमें कि intricate का मीनिंग होता है जटिल complicated नाउ नेक्स्ट वर्ड इस कमली कमली का मीनिंग होता है सुंदर beautiful उसकी सहेली कमली बहुत ही कमली है सुंदर है मतलब तो मीनिंग यहां से निकलकर आया सुन्दर ब्यूटिफुल अब इसका सिनोनियम देखते हैं सिनोनियम हो जाएगा ब्यूटिफुल और जो अंटोनियम है वो हो जाएगा अगली sentence she was as कमली as I was ugly she was as कमली as I was ugly वैं दिखने में उतनी ही अधिक सुन्दर थी जितना मैं अगली था तो यहां से कमली का मीनिंग निकल कर आया सुन्दर ब्यूटिफुल now next word is destitute destitute का मीनिंग होता है बे सहारा लिंक हो जाएगा अब destitute देसी attitude जैसा साउंड कर रहा है देस से हो जाएगा देसी attitude से हो जाएगा attitude देसी attitude तुम्हें destitute बना देगा तो जो देसी attitude है वो तुम्हें destitute बना देगा तुम्हें बे सहारा बना देगा तो यहां से destitute का क्या मीनिंग निकल कर आया बे सहारा इसका synonym देख लेते हैं जो destitute का synonym हो जागा impoverished और antonium हो जागा affluent impoverished का meaning भी बेसहारा होता है और affluent धनी तो the flood left thousand of people destitute बाड ने हजारों लोगों को बेसहारा कर दिया मतलब जो बाड आई उसने जो हजारों लोग थे उस प्लेस पे उने बेसहारा कर दिया destitute कर दिया तो destitute का meaning हो जाएगा बेसहारा now next word is commiss rate commiss rate का meaning होता है सहानु भूती दिखाना जब हम किसी को सहानु भूती दिखाते हैं किसी की तरफ sympathy दिखाते हैं that is commiss rate commiss rate को commiss rate commissioner की तरह sound कर रहा है तो commissioner plus rate commissioner rate को देखकर सहानु भूती दिखाया मतलब को गरीब व्यक्ति था उससे पैसे मंग रहा था लेकिन गरीब व्यक्ति देखकर उसके रेट को कम कर दिया तो कमिशनर रेट को देखकर उस व्यक्ति की तरफ सहानु भूति दिखाया बोला पैसे तो लूँगा लेकिन कम दे देना तो ठीक है ना तो यहाँ पर क्या हो हमें चाहानुपूती रखनी चाहिए पूर गरीब लोगों की तरफ अगर आपको आज का सेशन अच्छा लगा हो वर्ड अगर अच्छे लगे हो थोड़े से भी वीडियो को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर